सब्सक्राइब कीजिए हमारे और आपके चैनल को इस सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और साथ में ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो 2019 आ चुका है और आप देखते हैं कि 2019 में कौन सा ब्रांड आगे निकल के जाता है। अगर हम लोग बात करें तो इंडिया में इंडिया का number one smartphone brand Xiaomi है। तो Xiaomi ने कुछ दिन पहले अपना एक सब ब्रांड के रूप में लॉन्च किया था पोको फोन F1। तो अब इतना कमाल का स्मार्टफोन था, काफ़ी कम प्राइस में आपको एक फ्लैगशिप लेवल का चिपसेट दे रहे थे वो लोग। तो सभी कोई वेट कर रहे थे कि पोको F1 का सक्सेसर Poco F2 को कब लॉन्च किया जाएगा। तो Poco f2 के बारे में बहुत ज़्यादा बातें निकल के सामने आ रही है कि Poco F2 ऐसा हो सकता है, वो ऐसा हो सकता है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Poco F2 के बारे में। और डेफिनेटली ये फ़ोन अगर आता है सही प्राइसिंग के साथ, जो कि हमेशा से Xiaomi रखता है, तो डेफिनेटली ये फ़ोन 2019 में काफ़ी कमाल करने वाला है। सबसे पहले बात करें तो कुछ दिन पहले एक गीक बेच निकल के सामने आया था पोको फोन F2 के बारे में। वहां पर दिखाया जा रहा था कि आपको एंड्रॉइड का पाई मिलने वाला है, क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 845 का आपको चिपसेट मिलेगा और साथ में आपको छह जीबी का रैम देखने को मिल जाएगा। लेकिन अभी कुछ रेंडर्स निकल के सामने आ रही है और बताया जा रहा है और बताया जा रहा है कि पोको F1 में आपको वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिलने वाला है। अगर हम लोग बात करें तो पोको F1 एक अच्छा स्मार्टफोन है, लेकिन उसमें भी आपको कुछ कमी देखने को मिल रही थी, चाहे वो बिल्ड क्वालिटी में हो चाहे वो डिस्प्ले में हो। लेकिन यहाँ पर जो Poco F2 आएगा इसमें आपको ग्लास फिनिश देखने को तो नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आपको मेटल फिनिश देखने को मिल जाएगा। जी हाँ, मेटल यूनिबॉडी डिजाइन के साथ ये फोन आने वाला है। जिस तरह से कुछ रेंडर्स निकल के सामने आई है उसमें दिखाया जा रहा है कि आपको ये मेटल के साथ आने वाला है। तो एक अच्छी बात है कि आपको मेटल मिला, लेकिन यार प्राइसिंग अगर 20 से बाईस हज़ार के रखे तो 2019 में एटलीस्ट हम ग्लास तो एक्सपेक्ट करते ही है। लेकिन Xiaomi यहाँ पर प्राइसिंग काफ़ी कम रखेगा, लेकिन फिर भी से Xiaomi को एटलीस्ट ग्लास देना चाहिए था, नहीं तो प्लास्टिक को भी वो ग्लास की तरह डिजाइन कर सकते थे। लेकिन Poco F2 की जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको कमाल की मिलेगी, क्योंकि मेटल तो भाई मेटल रहता है। तो यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरा का सेटअप दिखाया जा रहा है। इस बार आपको वर्टिकल टाइप से साइड में दिखाया जा रहा है, वर्टिकल टाइप से डुअल कैमरा का सेटअप, जबकि आपको पोको F1 में मिडिल में आपको डुअल कैमरा का सेटअप दे दिया जा रहा था। तो ओवरऑल तो अभी तक ठीक ही लग रहा है, ज़्यादा आपको कुछ अपग्रेड देखने को नहीं मिलेगा उतना। प्रोसेसर भी सेम रहेगा, परफॉर्म आपको दोनों ही फ़ोन में सेम मिलने वाली है। कुछ चीज़ों में आपको अपग्रेड देखने को मिलेगी जो पोको F1 में आपको प्रॉब्लम का प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा था, तो उसी को यहाँ पर फिक्स करके वो लोग लॉन्च करने वाले हैं। अब देखने वाली ये बात होती है कि भाई Poco F2 कितना कमाल कर सकता है, क्योंकि Poco F1 तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद भी आया था और काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद नहीं भी आया था। अभी रिसेंटली में पोको ने अपना एक नया वेरिएंट लॉन्च किया है जो कि छः जी बी छः जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी, नहीं तो चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी, जिसकी प्राइसिंग लगभग चौबीस हज़ार है, उसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है।
तो अब देखते हैं कि Poco F2 क्या कमाल कर पाया। क्या आप Poco F2 के लिए वेट करेंगे? ये फ़ोन जनवरी या फिर फरवरी में लॉन्च हो जाएगा, तो डेफिनेटली आपको तो वेट करना ही चाहिए अगर आप एक Xiaomi lover है तो, क्योंकि Xiaomi अब दो दिन बाद एक इवेंट रखा है जहां पर Xiaomi का Redmi 7 series का स्मार्टफोन लॉन्च होने है और Redmi का Pro 2 भी आने वाला है। तो देखते हैं कि Xiaomi 2019 में कितना हद तक कमाल कर पाएगा, क्योंकि 2018 Xiaomi काफ़ी अच्छे स्टार्टिंग के साथ लॉन्च किया था। 2018 में Xiaomi ने लॉन्च किया था Xiaomi का Redmi Note 5 Pro, जो कि काफ़ी किलर स्मार्टफोन था। लेकिन उसके बाद जितने भी Xiaomi ने स्मार्टफोन लॉन्च किए वो कहीं ना कहीं ओवर प्राइस तो थी, उसके बाद फ़ोन में वो भी वो दम नहीं था, सिर्फ फ़ोन लॉन्च करे जा रहे थे। अब देखने वाले ये बात होती है कि भाई Xiaomi 2019 में क्या करता है और क्या वो 2019 में इंडिया का नंबर वन स्मार्टफोन ब्रांड बन के रह पाएगा, वो तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तो नए हैं तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आप लोगों का जो भी राय है आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। Thank you so much.